हाँ जी बच्चों, बच्चों अब करते हैं थोड़े से एग्जाम्पल्स कर लेते हैं बुक से कि एग्जाम्पल क्वेश्चंस हमारे पास NCERT बुक के। तो यह एग्जाम्पल नंबर 2 है हमारे पास। An athlete takes 10 rounds of a rectangular park, okay, then 50 metre long and 25 metre wide, find the total distance covered by him. तो यहाँ पे क्या बोला गया कि भाई आपके पास एक पार्क है, मान लो ये एक पार्क है और पार्क कैसा है, स्पेशली बोला गया रेक्टेंगुलर पार्क है। तो एक पार्क मान लीजिए ये एक पार्क है, ओके। अब पार्क में आपको क्या बोला है उसने कि जो ये पार्क है ये 50 मीटर लॉन्ग है, यानी लॉन्ग का मतलब उसकी लेंथ क्या है हमारे पास, ये 50 मीटर। अगर ये 50 मीटर है तो उसके सामने वाली भी 50 मीटर होगी ना, क्योंकि ये क्या है, रेक्टेंगुलर पार्क है, ओके। देन उसकी जो विड्थ है वो कितनी है, 25 मीटर। ये होगी हमारे पास ब्रेथ इसकी या width fifty twenty five metre, sorry 25 metre, okay. तो ये बन गया एक पार्क हमारे पास। अब वो क्या कहता है, इस पार्क के उसने क्या किए, 10 चक्कर लगाए, यानी 10 राउंड लगाए हैं। तो कहता है कि बताओ टोटल में भाई वो डिस्टेंस कितना कवर किया। सुबह उठा बंदा और भागना शुरू कर दिया, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पूरा भागा, एक राउंड करके यहाँ पे आ गया, देन अगेन भागा, फिर एक राउंड करके आ गया। ऐसे करते करते उसने क्या किए, 10 राउंड ले लिए, मजाक मजाक में, कोई बात नहीं। चलो हमें अब पता क्या लगाना है कि टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया। तो हम क्या करेंगे, पहले माइंड में ये सोचना है वो बाउंड्रीज पे भाग रहा है या अंदर भाग रहा है, पहले ये सोचो। वो भाग तो बाउंड्रीज पे रहा है ना, तो बाहर की बाउंड्रीज को हम क्या कहते हैं कि अब जब कैलकुलेट करते हैं तो इसका Perimeter निकालते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो पॉइंट लिख लेते हैं, ये है ए बी सी या डी, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। तो मानेंगे कि Perimeter ऑफ पार्क ही लिख लेते हैं, Perimeter, Perimeter ऑफ पार्क। तो ये है हमारे पास क्या, एक रेक्टेंगुलर शेप। रेक्टेंगल का Perimeter क्या होता है, अब फॉर्मूले याद रख लो, 2 ब्रैकेट के अंदर एल प्लस में बी। कैसे आया था, देखो दो बार लेंथ जुड़ेगी और दो बार विड्थ जुड़ेगी, तो दो हमने कॉमन लेके अंदर ब्रैकेट में लेंथ प्लस बी लिख लिया था, याद आया फॉर्मूला। अब क्या करेंगे, इस फॉर्मूले के अंदर अपनी जो भी चीज़ है वो डाल दीजिए, आपके पास आपका आंसर आ जाएगा। यही होगा ना, आ जाइए। ये हमारे पास 2, लेंथ कितनी है 50, एंड ब्रेथ कितनी है हमारे पास, 25। ओके, और बाहर क्या लगेगी, यूनिट, जो उसकी यूनिट होगी, मीटर है सेंटीमीटर जो भी है, बाहर यूनिट लगानी ज़रूरी है, भूलना मत अब, क्योंकि सारी मैडम नंबर यहीं पे काट सकती है, आपके सारे नंबर याद रखना। अब ये 2 अंदर जो ऐड करोगे तो वो कितना आ जाएगा आपके पास, ऐड करो 50 प्लस 25, 75 metre which is equal to 150 metre. Okay, 2 multiply by 75 होता है 150, देन ये आ गया मीटर। अब ये तो Perimeter आया है एक राउंड का, ठीक है, उसने कितने राउंड लिए, 10। देन हम क्या कहेंगे कि 10 राउंड का टोटल में डिस्टेंस कितना होगा, देन देखो ऐसे लिखना, then distance, then distance covered in 10 round, 10 round में टोटल में डिस्टेंस कितना कवर किया, तो 10 multiply by 150 metre which is equal to 1500 metre का डिस्टेंस उसने कवर किया इस पार्क को पूरा 10 बार घूम के। ओके, तो आपको इस तरीके से निकालना था एग्जाम्पल को। तो ये था क्वेश्चन हो गया। एक अभी एग्जाम्पल अभी ख़त्म नहीं हुआ, 3-4 एग्जाम्पल और कराऊंगा। अभी एक Perimeter का और करेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, देन करेंगे एक दो एग्जाम्पल हम Area के ऊपर। देन जब अच्छे से पक जाएंगे कि हाँ भाई ये चीज़ हो गई है, तब करेंगे एक्सरसाइज को स्टार्ट। ओके, तो उसको कर लीजिए जल्दी, मैं एक दूसरा एग्जाम्पल लेके आता हूँ आपके पास। ओके, हाँ जी बच्चों, बच्चों अब हमें इसमें निकालना है फाइंड द Perimeter। ये हमारा जो ट्राई दिस होता है, जो क्वेश्चंस गिवन होते हैं उसमें से निकाल के लाया हूँ। तो ये तो उसके अंदर बी पार्ट और ये है इसका सी पार्ट। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं हम। देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक शेप दी गई है जिसके अंदर सारी साइड्स जो है वो 5 सेंटीमीटर है। अगर सारी साइड 5 सेंटीमीटर तो साफ साफ पता चलता है ये क्या है हमारे पास, एक स्क्वायर है, क्योंकि चार साइड है और चारों की चारों सेम है। तो ये क्या हो गया, एक स्क्वायर हो गया। एंड अब क्या करेंगे, हमें Perimeter निकालना है इसका। चलो देख लेते हैं। या तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, नहीं तो आपको वैसे जनरल करना है तो वैसे भी निकाल लीजिए। Perimeter कैसे निकालोगे, सारी साइड को सम करके। वैसे तो हमारे पास स्क्वायर का फॉर्मूला होता है, बट एक बार साइड वाले से निकालते हैं। ये है सबसे पहले देखो ए से चलेंगे, यहाँ पे सबसे पहले लेंगे ए बी, सारी साइड ऐड करनी है, देन बी से सी की तरफ, पहले ए से बी, देन बी से सी की तरफ, देन इसके बाद सी से डी की तरफ, देन डी से ए की तरफ। ओके, तो सारी साइड आ गई एंड सारी की सारी हमारे पास कितनी है, 5 सेंटीमीटर। तो ये हो गया 5 प्लस में 5 प्लस में 5 प्लस में 5 एंड बाहर सेंटीमीटर। ओके, तो टोटल में कितना आ गया ये 20 सेंटीमीटर। ओके, अब इसको हम फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं, फॉर्मूले से निकाल लेते हैं कि कैसे आएगा। देखो फॉर्मूले में क्या चीज़ होती है कि, अ, बाय फॉर्मूला लिख देता हूँ ताकि ध्यान रहे। बाय फॉर्मूला स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है अगर Perimeter निकालना हो तो 4 मल्टीप्लाई बाय साइड, यही होता है। देन क्या आएगा, 4 मल्टीप्लाई बाय साइड, साइड कितनी है 5 सेंटीमीटर, कितना हो जाएगा ये 20 सेंटीमीटर। ओके, अब देखो इस वाले पार्ट को, इस वाले पार्ट में क्या चीज़ है हमारे पास कि एक प्लस का साइन दिया हुआ, जैसे हमारे पास एम्बुलेंस में लगा होता है ना वैसा। तो सब में यहाँ पे देखो ये 1 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर, ये 3, ये 1, ये 3, ऐसे साइड्स दी हुई है। इन सबको मिला के हमें क्या निकालना है, Perimeter. तो क्या करेंगे, सारी साइड को जोड़ दे, जोड़ देंगे, हमारे पास Perimeter आ जाएगा। तो एक एक करके लिखते चलो। देखो जैसे मैंने ये वाली लिख ली है 1 सेंटीमीटर, जो लिख दूंगा उसे काट देता हूँ, ठीक है। ये लिख ली, देन ये लिख लेते हैं 1 के बाद 3, देन कौन सी आई, ऐसे चलेंगे, देखो इस तरीके से चलेंगे, ठीक है। ए के बाद बी सी, बी सी के बाद सी डी, सी डी कितनी है हमारे पास 3 सेंटीमीटर, काट दो। देन सी डी के बाद डी ई पे आएंगे तो वो कितनी आई हमारे पास 1 सेंटीमीटर, ओके काट दी। देन आएगी एफ ई, एफ ई कितनी है 3 सेंटीमीटर, काट दी। देन अगेन 3 सेंटीमीटर, देन अगेन 1 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर, ओके, और ये 3 सेंटीमीटर। ओके, इन सबको ऐड कर लो, आपको इसका Perimeter पता चल जाएगा। देखो कितना आएगा, 1 plus 3 4, 4 plus 3 7, 7 plus 1 8, 8 plus 1 11, 11 plus 3 14, 15, 16, 17, 18, 18 plus 3 21 and 22, and 22 plus 3 कितने हो जाएंगे 25 एंड 3 28। तो ये सारे के सारे किस में थे हमारे पास, सेंटीमीटर में, तो ये हो गए 28 सेंटीमीटर। ओके, तो आपको इस तरीके से निकालना था। Perimeter के क्वेश्चंस ट्राई कर लिए, अब Area के कर लेते हैं ताकि थोड़ी प्रैक्टिस के बाद एक्सरसाइज कर सके। ओके, तो इसे कर लीजिए, जल्दी मिलता हूँ, अभी लिख के लाता हूँ एंड देन करते हैं, ठीक है।
हाँ जी बच्चों, बच्चों अब हम एग्जाम्पल नंबर 11 लेंगे जहाँ पे हमें एरिया निकालना है इसके अंदर। तो यहाँ पे क्या है, हमारे पास एक ग्राफ से इस टाइप का बना हुआ है, इस तरीके का आपके पास मिलेगा, और एक जा, आ, कुछ शेप आपके पास ऐसी दी हुई है, इरेगुलर शेप है काइंड। तो यहाँ पे बताना है आपको कि इसका एरिया क्या है और आपको क्या चीज़ बताई गई है। जो ये स्क्वायर बॉक्स है इसके अंदर इसकी जो हमारे पास साइड है उस वो कितनी है, 1 सेंटीमीटर। ओके, तो जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको पता है क्या करना पड़ता है, इस तरीके का एक टेबल बना लीजिए जिसके अंदर क्या होगा, हम स्क्वायर लिखेंगे, फिर लिखेंगे नंबर कितने स्क्वायर के, देन उसका एस्टिमेटेड एरिया। देन हमारे पास रो में क्या होंगे, फुल्ली फिल्ड स्क्वायर कितने हैं। तो हम इसके शेप के अंदर काउंट करेंगे कि फुल्ली फिल्ड स्क्वायर कितने हैं। जैसे फुल फील्ड देखोगे तो ये फुल फील्ड नहीं है क्योंकि ये बार बचा हुआ है, ये हमारा फुल फील्ड है। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 10, और देखो ये एक ऊपर 11। तो टोटल में आपके पास कितने हो गए, 11 स्क्वायर वो है जो फुल्ली फील्ड है। एंड 11 स्क्वायर अगर फुल्ली फील्ड है तो उसका एरिया कितना होगा निकालो। अगर साइड हमारे पास 1 सेंटीमीटर है, देखो 1 सेंटीमीटर है स्क्वायर, एंड टोटल में हमारे पास अगर 1 सेंटीमीटर है स्क्वायर की साइड तो उसका एरिया कितना होगा, साइड का स्क्वायर होता है ना हमारे पास, तो साइड का स्क्वायर क्या निकालोगे, 1 मल्टीप्लाई बाय 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि 1 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारे पास अगर एक बॉक्स 1 सेंटीमीटर स्क्वायर के इक्वल है तो 11 बॉक्स कितने के होंगे, सीधी सी बात 11 मल्टीप्लाई बाय 1 कर दो सेंटीमीटर स्क्वायर, आ जाएगा आपके पास 11 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, देन देखो हाफ फील्ड वाले, एंड हाफ फील्ड वाले आप देखोगे तो आपके पास ये एक हाफ फील्ड है, एक, ये दो, दो के बाद एक और, और कोई निकालो निकालो कुछ और, और आपके पास शायद नहीं दिख रहा, एक ये हो रहा है 3, ठीक है। तो टोटल में 3 कितने आपके पास हाफ फील्ड वाले, उसे लिख लीजिए, ठीक है। अब 3 को किससे मल्टीप्लाई करोगे आप, 3 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको हाफ से। फुल का हमारे पास 1 था तो हाफ का क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा ना ये, तो 1 बाई टू सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि क्या आएगा आपके पास 3 बाई टू, यहाँ पे लिख लीजिए 3 बाई टू, मैं देख लेता हूँ, हाँ जी, इसको आप ऐसे ही रहने दीजिए, आपके पास आ गया है। देन देखो more than half filled, more than half filled वाले कितने हैं, तो ये देखो एक से ज़्यादा मतलब भरा हुआ, आधे से ज़्यादा भरा हुआ है, 1 2, ये भी 3, देन 4, ये 5, ये 6, ये 7, एंड इसके अलावा और निकालोगे तो आपके पास और भी निकल जाएंगे, मगर आपकी बुक के हिसाब से शायद मैंने डायग्राम थोड़ा ज़्यादा बना लिया। इसे आप ले लीजिए, ये सेवन निकलेंगे आपकी बुक के हिसाब से, आप बुक में देख लीजिएगा एक बार, ये सेवन आएंगे। एंड जब ज़्यादा होते हैं हाफ से फील्ड तो उसे हम एक कंसीडर करते हैं, ये याद रखना। जब भी बॉक्स आपका आधे से ज़्यादा भरा हो तो उसे हम एक ही लेंगे, आधा नहीं लेंगे। तो ये सेवन इंटू वन ही होगा, तो ये सेवन सेंटीमीटर। एंड जब लेस देन हाफ हो, जो कम हो हाफ से, तो उसको देखो कैसे लिखते हैं। देखो हाफ वाले आप बुक में देखोगे तो आपको फाइव मिलेंगे, जैसे कि ये एक, ये दो, या और देखोगे तो और कम वाले आपको जैसे ये तीन, ये चार, ठीक है, ये एक पाँच, ठीक है। तो ये पाँच आपके पास क्या हो गए, आधे से भी कम भरे हुए हैं, तो क्या कहेंगे, ये इसको हम कंसीडर नहीं करते, ये हो जाते हैं जीरो। तो इन सब का आपको सम करना है, देन जो आंसर आएगा वो आपका क्या होगा, यहाँ पे आपका एरिया होगा। तो eleven plus seven eighteen, eighteen plus में three by two centimetre square. Okay, इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर, अ, एग्जाम्पल नंबर इलेवन। ऐसे आपके पास कोई ग्राउंड दिया होगा, पूछा जाएगा कि ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, रेक्टेंगुलर ग्राउंड है, एरिया बताओ, या कोई स्क्वायर फॉर्म में दिया होगा, एरिया बताओ। ओके, तो जल्दी से एक्सरसाइज स्टार्ट कर लेते हैं ताकि हम क्या कर सकेंगे, जो क्वेश्चन है कैसे आते हैं उसे समझ सकें। ओके, तो चलिए जल्दी मिलते हैं एक्सरसाइज अपनी टेन पॉइंट वन के साथ। ओके, थैंक यू। एंड इसे अच्छे से कर लेना, जो भी चीज़ें मैंने बताई है please. Okay, like and share करना मत भूलिएगा, हो सके तो चैनल सब्सक्राइब करके ही जाइएगा आज। Okay, thanks.